आपने दम आलू तो कई बार बनाया होगा लेकिन ये दम अर्भी आप एक बार ज़रू ट्राइ करके देखिए ग्रेवी बहुत ही स्पाइसी और जो अर्भी है इतनी सॉफ्ट है कि वो मुझ में रखते ही घुल जाएगी तो आज मैं आज के लिए लेके आएँ हूँ ये दम अर्भी की बहुत टेस्टी सब्जी जो डेवे निटी आपको बहुत पसंद आने वाली है ये एक डम न्यू स्टाइड की सब्जी है जो आप एक बार अपने घर में मनाएंगे तो आपका बार बार बनाने का दिल करेगा अधा किलो अर्भी जिसको मैंने बॉइल कर लिया है और इसका छिलका हटा दिया है आपके इसको बहुत जादा बॉइल नहीं करना है बस दो सीटी लगा दीजे तो ये अच्छे से बॉइल हो जाएगी यहां पर मैंने एक बड़े साइज का प्याज लिया है जिसको मैंने छोटा छोटा काट लिया है ये एक टमाटर लिया है इसको भी मैंने बारी काट लिया है और यहां पर लैसन अधरक और मिर्ची है लैसन अधरक को मैंने कूट लिया था और मिर्ची को काटा है ये मैंने एक कटूरी दही लिया है इसको मैंने फेट लिया है अच्छे से और यह है जीरा, यहां मैंने थोड़ा हल्दी पाउडर, लाल मिच पाउडर, धनिया, गरम मसाला, नमक और कसूरी मेती, तो आईए स्टार्ट करते हैं दम अर्भी बनाना, यह मैंने गैस पे पैंट चड़ा दिया है और इसमें मैंने बहुत थोड़ा सा ओल डाला है, बहुत जा अर्वाडर डाल रही हूं और 1-4 टीजपूर यही मिच्ची डाल रही हूं और इसमें बस थोड़ा सा मिक्स करके आप जल्दी से इसमें हम यह भी डाल देंगे और हमें इसे सैलो प्राइ करना है जब तक अल्दी ट्विस्ट में हो जाएगी हमें तक तक इसको प्राइ करना है अच्छे से मिक्स कर दीजिए जो मिल्ची और हल्भी जो हमने डाली ती सारी हल्भी फे सपोट हो जाएगें तो अच्छे से इसको मसाले के साथ में 걸ären mostly slash अर्वी मेरी श्राइ हो गई है और मसाले की अच्छी सी कोड़िंग अर्वी पर आ गई है अब मैं इसको एक बोल में निकाल जूँगी अब मैं सेम पैन में थोड़ा ओईल एड़ कर लूगी और अच्छे से गरम करना है अच्छे से अब मैं इसमें एक पून जीरा डाल देऊं जीरा प्राए होते ही मैं इसमें ये कटा हुआ बारी अनियन डाल दूगी इसको हलका प्राई करना है प्याज प्राई हो गई है अब मैं इसमें ये जीरा डालिक डाल दूगी और साथ में हरी मिच्छी अब इसको भी अच्छी से भून लीजिए फटक जिंजर गालिक का जो पच्छा फ्लेवर है जो इसका समार है वो चलीन जाए जिंजर गालिक भी अच्छी से भून गया है अब मैं इसमें ये पटा हुआ एक टमाटर डाल गया हूँ इसको मैं प्यास के साथ अच्छी से मिक्स कर दूँगी और हम इसमें सारे सूपके मसाले आड़ कर देंगे मैं इसमें ये एक चमल धरिया पाउडर डाल रही हूँ मुझा ये अच्छी आट हाफ टी स्पून मिल्ची और ये हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर तो अच्छी से मिक्स कर देंगे और मैं इसमें नमक अट कर दूँगी अब इसमें एक चमच नमक आड़ कर लिए अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक आड़ की जिए और इस मसाले को अच्छे से पकाऊंगी जब तक कि ये तमाटर जो है एकदम सॉफ्ट ना हो जाए और प्याज के साथ मिक्ष हो जाए तब तक मैं इसको पकाऊंगी अब मैं इस मसाले को चेक कर लेदें। मसाला अच्छे से पक गया ए इसने ओईल भी रिलीज कर दिया है अब हम इसमें दही आड़ करेंगे हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें दालेंगे एक साथ दही दालना है तो पहले मैं ये तो टेबल स्कूम दही डाल दियो और इसको जब यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा फिर हम इसमें और दही आड़ करेंगे मैं इसमें यह तू टेबल स्पूर दही और आड़ कर रही हूं अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर रहूँ ही मसाले में यहाँ पर आप गयास की जो फ्लेम है उसको आप थोड़ा लो रखके वरना दही फट सकता है अब यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब मैं इसको फिर से कवर कर दूँगी और पांच मेट के लिए मैं और पकाऊंगी मसाला फ्राई हो गया अच्छे से अब मैं इसके अंदर अर्वी आड़ कर दूँगी यह जो हमने अर्वी फ्राई करी थी मैं इसके अंदर आड़ कर दूँगी और इसको मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर दूँगी मैं पांच मेटी में डादूँगी यह क्रश करके और इसको मिक्स करके मैं पांच मेट के लिए और पकाऊंगी कवर करके मैंने इसको कवर कर दिया है पांच मेट के लिए पांच मेट हो गए है अब मैं कवर अटा के देख लेती हूं सबजी अच्छे से पग गी है मसावी में अधी मिक्स हो गई है अब हम इतने थोड़ा सा गरम मसाला आड कर देंगे यह मैं इसमें 1.5 टी स्पून गरम मसाला आड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके अच्छे से इसको मिक्स कर देना है और यह खाने के लिए अब एकदम रेडी है मैं इसको एक लेट में निकाल लेता हूं यह अलबी की सब्जी एकदम रेडी है खाने के लिए आप इसको चपाती या राइस के साथ सर्फ कीजिए यह बहुत टेस्टी लगेगी और आप भी अपने किचिन में इसको जरू ट्राय कीजिए अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीज और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए थैंक यू